आपके नेता की तस्वीर मिली एसा जब उल्डोजर चल रहा था उनकी पत्नी भी अगर मैं गलत नहीं हूँ आपकी पार्टी में है और मिशन दौजार बाइस में तो इसकी बड़ी चर्चा हुई थी आतिक एमत के साथ की देख पहली बाद तो आप अपने आपको करेक्ट कर लीजिए वो हमारी पार्टी में नहीं है हम और आप जैसे बहुत सारे चैनल जो इस कानून का मजाग बनते हुए जो सेलिब्रेट कर रहे हैं आप अदालतों को बंद कर दीजिए कानून प्रिक्रिया बंद कर दीजिए फिर तो एक मुक्मंत्री ही चीफ जस्टिस हो जाएगा कौन से कानून का मजाग सर बताइगे ला अगर किसी का गुना किसी को सजा कौन से कानून का मजाग बताइगे ला कौन से कानून का मजाग उड़ रहा है अभी मैं जिसका वो मकान है उसके वकील का ट्वीट सुन रहा था मैं अरे ट्वीट सुना नहीं जाता है पढ़ा जाता है अगर कान है तो आपके कान है सर कान आपके शायद नहीं है इसलिए आप सुनने ही रहा कि कौन से कानून का मजाग उड़ रहा है आप सुनिये आपकी जुबान और कान दौनों गिर्वी रखे हुए मेरे कि लिए नहीं है उनके वकील ने बाकाइदा ट्वीट पर ये वीडियो अपलोड किया और ये कहा कि वो मकान एनाई के बांदा के पत्रकार जफर का है उसने किराय पे शायस्ता परवीन को दिया तो राइफल और तलवार क्या कर रही थी उसके घर में राइफल और तलवार क्या कर रही थी उसके घर में अरे कलमुल भाई राइफल और तलवार क्या कर रही थी उसके घर में अरे सुनिये ना तलवार और राइफल क्या कर रही थी उसके घर में पत्रकार के घर में सर तलवार राइफल होती है क्या तो अगर किसी के घर में तलवार और राइफल की जरूआ थाए था? ने ने सर चिलता मत करिया ए मैं किसी अपरादी के लोगों से ना मिलता हूं बहुत दूर से ने नी सर खोई दूरा सलाम नहीं होती है मेरी और मुझे तलवार और और लाइफल की जरूर से चरह कि जरूरे है चानुन बताईए कौन से कानुन का बता कुड़ रहा है। पुछूगा कि एक पसकार जो को जरूरते क्या तलवार और राइफल अपने घर में रखने की पहले संगी त्रागिया रोग यह सर आपने सरकारों को मजाग बना रहे हैं सर पॉलिटिक्स का आप लोग मजाग बना रहे हैं अपने अपनी पार्टी में लेकर आप लोग जोंगे आपने राजनीत का मजाग बना करक दिया है ठीक है सर आप संगीत रहे हैं